नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश आपका स्वागत करता हूँ फिर से अपने YouTube channel Prakash Rangwala में। दोस्तों, आज अपने ब्लॉग पे हम बात करने चल रहे हैं कि आयल बाउंड डिस्टेंपर किसे कहते हैं, क्योंकि मार्केट में जो डिस्टेंपर बिकता है ना वो बड़ा कंफ्यूजन है, उसको आयल बाउंड डिस्टेंपर कहते हैं, बहुत से लोग उसमें ऑयल मिला देते हैं। तो क्या होता है आयल बाउंड डिस्टेंपर, कैसे लगाया जाता है, कितने पैक में आता है, कितने कवरिंग में आता है, कितने क्वालिटी में आता है, ये सब के बारे में बात करेंगे। तो दोस्तों, डिस्टेंपर जो एक बहुत ही इकोनॉमिक कैटेगरी का पेंट माना गया गया है और ये ज़्यादातर सभी कंपनियों में आता है और शुरुआती रेंज के पेंट कह सकते हैं। जैसे इमल्शन प्लास्टिक फिनिश पेंट आते हैं, उसी तरीके से डिस्टेंपर आता है। डिस्टेंपर की जो पैकिंग होती है वो केजी में होती है, मतलब एक केजी और इसको केजी में पैमाना माना जाता है। और जनरली जब भी कहा जाता है कि हम अपने घर में आयल बाउंड डिस्टेंपर लगाए, हमको आयल बाउंड डिस्टेंपर दे दिए, तो इसका ये मतलब नहीं है कि इसमें ऑयल या तारपीन तेल या कुछ ऐसा थिनर वगैरह इसमें यूज़ किया जाता है। दोस्तों, होता क्या था पहले, बहुत पहले जब भी जब पेंट का कल्चर इतना नहीं था और ज़्यादातर सीमेंट पेंट इस दो सेम और इस तरीके से चूना गेरू मिलती थी, तो उस समय इनामिल पेंट तो मिलता था। इनामिल पेंट जो जैसे गोल्डन ब्राउन ब्लैक वगैरह मिलता था, तो उसमें प्राइमर आने लगा था वॉल के लिए, जो कि वाटर बेस ना हो के ऑयल बेस प्राइमर होता था, जिसको सॉल्वेंट बेस कहते कहते थे। उसी से ही रिलेटेड आयल बाउंड डिस्टेंपर का जब आविष्कार हुआ तो लोग इसको ऑयल मिला के डिस्टेंपर बनाया जाता था पहले। उसमें मतलब दीवारों पे लगता था मैट फिनिश में, बट उसको डाइल्यूट करने के लिए ऑयल मिलाया जाता था, तो उसको ऑयल बाउंड डिस्टेंपर कहते थे। तो वो एक प्रचलन में आ गया, मतलब वो उसको लोग कहना शुरू कर दिया कि आयल बाउंड डिस्टेंपर। पर जैसे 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 टेक्नोलॉजी बढ़ी, नए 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 प्रोडक्ट आने शुरू हुए, नए नए क्वालिटीज़ आने लगी, तो उसके बाद ये ऑयल बेस की जगह वाटर बेस आ गया। उसमें दो कैटेगरी आई थी, एक्रेलिक डिस्टेंपर और सिंथेटिक डिस्टेंपर। asianpaints में जैसे ट्रैक्टर एक्रेलिक डिस्टेंपर बहुत फेमस हुआ था, सिंथेटिक डिस्टेंपर बहुत फेमस हुआ था और बहुत ही ये बिका अपने समय। अब बहुत एक समय में लोग अपने घर में जब डिस्टेंपर लगाते थे तो बहुत ही रिच समझे जाते थे और बहुत ही अच्छा होता था, क्योंकि ना ये, क्योंकि उस समय चूना का कल्चर बहुत था, पूरे घर में चूना लगाया जाता था और इस मौसम लगाया जाता था, वो हाथ से छूटता था, कपड़ों पे लग जाता था, फेविकॉल मिलाना पड़ता था, बहुत सी चीज़ें होती थी। लेकिन डिस्टेंपर को लगाने के बाद दीवार एकदम स्मूथ भी रहती थी और छूटती भी नहीं थी, तो इसलिए आयल बाउंड डिस्टेंपर का धीरे धीरे प्रचलन में आना शुरू किया। अब रही बात की ये जो एक्रेलिक डिस्टेंपर है और सिंथेटिक डिस्टेंपर क्या है, दोनों एक पेंट की क्वालिटी है, सिंथेटिक और एक्रेलिक। पहले सिंथेटिक और एक्रेलिक दो आते थे, बट अब ज़्यादातर कंपनियों के पास सिंथेटिक की जगह एक्रेलिक डिस्टेंपर आने लगे। एक्रेलिक डिस्टेंपर कुछ लोग अपने डिब्बे में अभी भी लिखते हैं आयल बाउंड डिस्टेंपर, कुछ लोग एक्रेलिक डिस्टेंपर लिखते हैं। तो कुछ नहीं, वो नॉर्मल एक वाटर बेस्ड डिस्टेंपर होता है। और एक तरीका ये भी है जानने का कि जो कौन सा प्रोडक्ट वाटर में यूज़ होना है, किसमें हमें ऑयल यूज़ होना है, तो जो टीन के डिब्बे में आते हैं उसमें हमेशा ऑयल यूज़ होगा और जो प्लास्टिक के डिब्बे आते हैं उसमें हमेशा पानी यूज़ होता है। ये एक केमिकल रिएक्शन का कुछ मैटर है तो उसके लिए। दोस्तों अब बात करते हैं कितनी पैकिंग में आती है। पैकिंग का एक किलो, पाँच किलो, दस किलो, बीस किलो और कई की जगह कुछ कुछ कंपनियों में तीस किलो की भी पैकिंग आती है आयल बाउंड डिस्टेंपर की, मतलब डिस्टेंपर की। क्वालिटी की बात करें तो एक नॉर्मल मिड रेंज का पेंट होता है और इसे डिस्टेंपर ही कहना क्योंकि इसमें वाइटिंग मिट्टी बेस और कुछ एक्रेलिक्स वगैरह मिला के इसको बनाया जाता है। और इस डिस्टेंपर में सबसे बड़ी खास बात ये होती है कि ये दीवारों पे लगने के बाद जल्दी छूटता नहीं। लाइफ इसकी दो से तीन साल होती है। जनरली जहाँ पे सीलन मिलन आती है वहाँ पे भी ज़्यादा ये टिक नहीं पाता। तो मत ये है कि अगर हम अपने घर को थोड़ा सा नया रखना चाहते हैं और हर दो तीन साल में पेंट करना चाहते हैं या हमको दो तीन साल में पेंट कराना है तो वहाँ पे डिस्टेंपर यूज़ कर सकते हैं। हाथ से लगाने से छूटता नहीं है, फिनिशिंग ठीक ठाक आती है। दस बाई बारह के कमरे में पाँच किलो में बहुत आराम से दीवारों पर हो जाता है, दो लीटर छत पर लगता है। लगाने का तरीका एकदम आसान है। देखिए ज़्यादातर डिस्टेंपर पुट्टी वगैरह के ऊपर नहीं लगाते हैं, ऐसे नॉर्मल वॉल पे लगाते हैं। डिस्टेंपर लगाने का तरीका बहुत आसान है। इसमें एक लीटर में, एक के जी में, सॉरी, एक के जी में लमसम 400 ग्राम पानी मिलाया जाता है और मिला के इसको आपस में पहले मिक्स किया जाता है। बढ़िया मिक्स करने के बाद इसका एक बड़ा सा केमिकल मतलब पूरा बना लिया जाता है एक बड़े से बकेट में और बनाने के बाद इसको हमको दो कोट लगाना है। पहले कोट से दूसरे कोट में हमें सूखने के लिए छः घंटे का समय चाहिए और जब पहला कोट लग जाए तो दूसरे कोट एक्चुअल में पूरी तरह सूखने में चार से छः घंटे लगते हैं, लेकिन लोग तीन चार घंटे में लगा देते हैं। बट जो कंपनी का कहना है कि एक के जी डिस्टेंपर दीवार पे लग, मतलब एक दीवार पे अगर लग रहा है तो उसको सूखने के लिए हमें कम से कम छः घंटे चाहिए पहला कोट, दूसरा कोट छः घंटे के बाद करें। उसके बाद दोस्तों जो लिक्विड बना हो उसको हमको 24 घंटे के अंदर ख़त्म करें। मान लीजिए हमने 20 लीटर के डिस्टेंपर बना तो लिया, पूरा एक साथ पानी मिला के उसको डाइल्यूट कर लिया, ये गाढ़ा पेस्ट की तरह आता है ना, तो ये जिस तरीके से बना तो लिया, फिर इसको हमको ऐसा नहीं रख देंगे, रखने के बाद इसमें बैड स्मेल आ जाती है और बैड स्मेल जब आ जाएगी तो बहुत अच्छी उसकी स्मेल नहीं आएगी और बहुत ही गंदगी घर में लगेगा, जैसे नाले वाले की खुशबू आने लगे, बदबू आने लगे उस तरीके। दोस्तों इसमें कलर की बात करें तो ज़्यादातर ज़्यादातर इसमें लाइट शेड में आते हैं और बहुत से कंपनी इसके रेडीमेड बने बनाए शेड देते हैं। बहुत से कंपनियाँ इसके एक किलो के पाउच में भी डिस्टेंपर आता है और वो रेडीमेड शेड में आते हैं और वाइट भी आता है। जहाँ तक हमने देखा है कि लोग वाइट टेक के उसमें स्टेनर्स जो आते हैं, रेडीमेड स्टेनर आते हैं ना, जो कलर बनाने के लिए स्टेनर मिला के अपना ईजिली कलर बना लेते हैं, किस तरीके से मिलाना है। इसको केवल अंदर लगाया जा सकता है, बाहर नहीं लगाया जा सकता। और ये ज़्यादातर बीस लीटर की बाल्टी आठ सौ, नौ सौ और हज़ार रुपये के अंदर बहुत आसानी से मिल जाता है बीस लीटर की बाल्टी। तो बहुत ही नॉर्मल प्रोडक्ट है, बट बहुत बिकने वाला है प्रोडक्ट है, बहुत सक्सेस प्रोडक्ट है जब तक ये मार्केट में है। मतलब इतने महंगे महंगे प्रोडक्ट आ गए, इतने अच्छे अच्छे प्रोडक्ट आ गए, फिर भी आज भी डिस्टेंपर उतना ही बिकता है जितना पहले बिका करता था। थोड़ी सी सेल कम हुई है, बट डिस्टेंपर अभी भी बहुत अच्छे से बिकता है। इसकी कहीं कोई ऐसी ख़राब रिव्यू नहीं आए, ऐसा ऐसा कहीं कुछ इस तरीके से नहीं आया कि नहीं बिकना है। कहीं कहीं जहाँ कमर्शियल यूज़ होता है, ऑफिस है, स्कूल है, कॉलेज है, डिस्टेम्पर बाल्टियों के बाल्टी बिक जाती है। तो डिस्टेम्पर मिड रेंज का एक अच्छी क्वालिटी का पेंट माना जा सकता है। आप लोग भी आप घर में लगाइए। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी और भी आप लोग को पता है या कुछ चीज़ें तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए हमारे चैनल के इस कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों आज अपने ब्लॉग में इतना ही रखते हैं कि आज हमने आपको बताया कि आयल बाउंड डिस्टेम्पर किसे कहते हैं और कैसे इसको लगाया जाता है। आयल बाउंड डिस्टेम्पर में बस ऑयल नहीं मिलाया जाता, अब ये समझ लीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। प्लीज़ मेरे वीडियो को पसंद आ रही है तो लोगों को बताइए कि मैंने एक ऐसा यूट्यूब चैनल बनाया है जिससे कि पेंट से रिलेटेड मैं वीडियो डालता रहता हूँ। और आने वाले समय में बहुत से पेंट कंपनियों के बारे में, बहुत से पेंट प्रोडक्ट के बारे में, बहुत से ए, क्या चीज़ चल रही है मार्केट में पेंट्स की ट्रेंड में, उसके बारे में बताता रहूँगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। यही बोलना पड़ता है भैया, प्लीज़ कर दिया कर दो यार। और आज अपने ब्लॉग में इतना रखते हैं। कुछ भी और पूछना हो, बताना हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिए। पूरी कोशिश करेंगे हम सबका जवाब देने की, लेकिन मैक्सिमम जवाब सेम तरीके के होते हैं तो एक आध दो लोग का जवाब मैं दे पाता हूँ, लेकिन पूरी कोशिश करूँगा सबका जवाब देने। आज अपने ब्लॉग में इतना ही रखते हैं। Thank you very much. जय हिंद।